अब तो यहां पे मेडिकल डिवाइस पार्क भी बन रहा है अब यहां पे फिल्म सीटी भी बन रही है अब यहां पर यानि जो कभी कल्पना थी आज वह इस जन्पत के माध्यम से नकेवल प्रदेश को बलकि देश को मिलना है यह जो सकारात्मक वातावर्ण पिसले दस वर्ष के अंदर देश के अंदर देखने को मिला है यह अद्बूत है दुनिया इसके प्रतेवी बूत है और हम भारत वास्यों का दहित भी बनता है एक तरह प्वे लोग हैं जिनके लिए फेमली फस्ट एक मात्र उनके जीवन का मिशन है लेकिन दूसरी तरह मोदी जी के नित्रुत्तों में या मंच भी है जिनके लिए नेशन फस्ट है रास्ट प्थम कि उन मुल्यों के साथ जो जीवन जीते हैं एक तरह वे लोग हैं जिन्होंने जातिबात की आधार पर सामाजिक तानेबाने को छिन भिन किया और दूसरी तरह सब का साथ और सब की विकास की भाव के साथ करकारे करने वाले मोदी जी के नित्रुत्तों में भारतिय जन्ता पार्टी का परिवार है एक तरह स्वार्थी परिवार है जो गौतम पुद्रनगर जन्ता को अभिसित्त बना लेता है और दूसरी तरह मोदी का परिवार है जो गौतम पुद्रनगर जन्ता में इस बात की परवाह के वेगर के कुर्सी जानिये तो चली जाए लेकिन गौतमबु दनगर चनपत का विकास अवुरुत नहीं होना है ये है विकास और सकारत्मक सोच के साथ नेशन फ़स्ट की फ्यूरी हम देश के बारे में सोचेंगे देश रहेगा हम सब भी रहेंगे देश रहेगा देश संब्रिदी करेगा हम भी संब्रिदी के और अग्रसर हो जाएंगे एक वो भारत था जब लोग भूकों मर रहे थे अनजादा किसान आत्मत्या कर रहा था नौजवान प्लाइन करने के लिए मुझबूर था इंडस्ट्री बंदी के गगार पर थी गुंडे और अपराधी जिस तरीके से बेवार करते थे जिस प्रकार के राजकता भेलाते थे यही राज्य है तंगा होता था कर्फ्यू लगता था मैं किसी देश में गया इस दोरान मेरे पास वहाँ पर भारत के जितने भी हमारे राजनीक थे जिस भी देश में गया वहाँ पर वोग आके दो चार अधिकारी मिलते के कहते थे किसा अब हम लोग ते हाँ काम कर रहे हमारी बोड़े माबाप है गौतम उद्द이нगर जन्पद में हमने एक फलैट के लिए पैसा जमा किया था कोई कहता था दस साल हो गए कोई कहता था बारा साल हो गए कोई कहता था पंदरा साल हो गए आस तक हमें नहीं मिला और मुझे जब हम लोगों ने कमीटी गठित की और कमीटी की रिपोर्ट आई तो मैंने यहां पर उसी समय अफ्टॉर्टी से का मैंने गभी देखो कमीटी की रिपोर्ट का अब लागो करो हर आल में लागो कर दो कोई इसमें विवात नहीं होना चाहिए और हर एक बायर्स को उसका अधिकार मिल जाना चाहिए इसकी परकरिया को तेजी के साथ आगे बढ़ना चाहिए और मुझे सत्मों बहुत अच्छा लगा मैं उस दिन आनी पाए मुझे यहां आना था लेकिन चुकि तीन बजे चुनायों की बैठक सुरू हो गई तो मैं नहीं चाहता था कि मुझे पीच कारिक्रम से उठना पड़े और मैं इसलिए मैंने काभी कारिक्रम आपका चारी जारी जौर रहूंगental मैं नहीं रहूँगा लेकिन जनता को वहां का दिकार मिलना चाहिए जन प्रतिनुदियों के जो मांग है उसको पूरा किया जाना चीज़े और पेड़ान था जब मैं अगले दिन पेपर की पक्टिंग में मंगा के देखा मैंने कर देखा किसी को 27 साल के बाद किसी को 25 साल के बाद किसी को 23 साल के बाद किसी को 21 साल के बाद उनका मक्तान का दिकार मिला उन लोग चेहरे की खुशी देखने लायक थी उस समय और हम लोगों के लिए इससे जाजा खुशी क्या जनता जनार्दन खुश है हम लोग खुश है हमारे लिए सबसे बड़ी खुशी वही होती है एक कौमन में खुश है तो हम खुश है लोग कह कि अपनादियों के खिलाब कारवाई करते हैं क्या डर नहीं लगता मैं कहता है जब अपने को महसूस करें तो मेरी सुरक्सा उसी में नहीं है और इसलिए यहां कार जिस प्रतिवधिता के साथ सरकार कर रही है आप सब के सामने एक तरह वे लोग थे जो कर्फ्यू लगाते थे और दूसरी तरब यह सरकार है जो कर्फ्यू नहीं कावड यातरा सांदार तरीके से चलाएक रही है अंतर है, देखो केवल सोच का अंतर है, उनको कर्फ्यू प्यारा था, लेकिन हमें कर्फ्यू नहीं, हमें तो जन्ता की खुसाली प्यारी है, जन्ता जनार्दन जिसमें खुस रहे जिसमें उस सुरक्सित रहे जिसमें उस संब्रिदी के और अक्रसर होगी और उस कारे को करने के लिए हम लोग आये हैं मोधी जी के नित्रतों में सब कारे देश के अंदर हो रहा है गरीब कल्यान करी उसनों के बारे में कोई स्वस्ता है कितना बड़ा कारी हुआ है हमने अकिले उत्तर प्रदेश में छपन लाग गरीबों को एक एक आवास दिये हैं छपन लाग गरीबों को देश के अंदर चार करोड गरीबों को मकान मिले हैं 80 करोड गरीबों को फ्री मेरासन की सुविदा 25 करोड गरीब देश के अंदर ऐसे हैं जो गरीबी रेखासी ओपर उठे हैं और प्रदेश के अंदर 6 करोड गरीब ऐसे हैं जो गरीबी रेखासी ओपर उठ चुके हैं 10 करोड गरीबों के घर में रुसोई का सिलेंडर पहुंच गया नहीं तो 2014 के पहले क्या था एक कनेक्शन लेने के लिए हजारों रुपिया भी खर्च होता था और रुपिया खर्च अलक होता था पर्व और तेवार के दिन अगर LPG का सिलेंडर खाली हो गया और सिलेंडर के साथ सारा परिवार का पर्व और तेवार का जो मजा था और फिका हो जाता था क्योंकि रुसोई कैस का सिलेंडर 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 रुसोई कैस ही नहीं घर में कैसे गर में कोई कुछ बनाएगा इस सारे भी कही हो जाते थे और अगर कोई जबर्दस्ती करता था कि नहीं हमें रुसोई गैस चाहिए तो रुसोई गैस तो नहीं मिलती थी लेकिन पुलिस का डंडा जरूर मिल जाता था लेकिन आज देश के अंदर दस करोड गरीबों को फिरी में रुसोई गैस की कनेक्शन भी मिले हैं और साथ साथ जब मरची तबाद रुसोई गैस के सिलिंडर ले सकते हैं कोई बाद देता नहीं इसलिए सर्कारों ने बांग दिया था कि साल मैं च्छे देंगे एक यानि जैसे एक कोटा सिस्टम इन्हों ने लागू कर दिया था पुरे देश के अंदर देश को इसी दंग से चलाया जा रहा था देश को कुछ लोगों ने अपनी पपोती बना के रख दिया था इससे देश नहीं चलता है हम लोगतांत्रिक मुल्यों के साथ रह रहे हैं और लोगतांत्रिक मुल्यों के साथ हमारी प्रतिवदता है इन प्रतिवदताओं को आगे बढ़ाते वे हम सब को कारे करना है और बस दिस से आज मुझे आपके बीच आने का उसर प्राप्त हुआ है गौतम उद्रनगर जन्पत तो वेसे भी एक सकारत्मक सोच के साथ आगे बढ़ने वाला जन्पत है आज मैं आपसे ही फिल करने के लिए आया हूं कि जो माहोल बना है चुनाओ के दौरान बहुत कठिन होत है एक सांसत्पत के प्रत्यासी के लिए कि वहाँ घर घर जा सके इस बार तो जो पहल टौक्टर महेश सर्माजी ने की बहुत सारी सोसाइटी में भी पोलिंग बूद बन गए होंगे और मुझे लगता है कि गौतम उद्रनगर जन्पत मैं बदाई दूंगा आपको महेशी और गौतम उद्रनगर जन्पत की जन्ता जनारदन को भी मैं इसके लिए बदाई दूंगा कि उनको ये सोगात मिल गई है एक पैलेट प्रोजेक्ट की रूप में गौतम उद्रनगर जन्पत में कारे आजमागो हुआ कि जो बहुत दूर दूर तक लोग जाते थे और इसलिए पोलिंग परसंटेज पर ध्यान देना होगा तब दूसरे चर्ण में ही आपका चुनाओ है लिकिन फिरी पहले चर्ण में पहले दिन उस दिन का संकल्पी मारब पहला है कि लोकतंत्र के इस महापरव का हिस्सा बनना और मद्दान करना ये पहला कारिय हमारा होना है और उसके लिए सोसाइटी में तो ये आउसर मिलाई है लेकिन मैं आपको इस बात के लिए अस्वस्त कर सकता हूँ कि मोदी जी के नेत्रुतों में जो डबल इंजन की सरकार कारे कर रही है ये समस्यानी देती है समाधान पर विश्वास करती है और समाधान के लिए भारत को विक्सित भारत की रूप में स्थापित करने के लिए आत्म निर्भर भारत और एक ग्लोबल लीडर भारत की रूप में भारत को स्तापिद करने के लिए आप सब को डॉक्टर महेश सर्मा बनना पड़ेगा रिकॉर्ड वोटों से डॉक्तर महेश सर्मा जी को चुनाव जिताने के लिए लगना पड़ेगा कोई भी अतियात्म विस्वास का भाव नहीं होना है योत्त और चुनाव दोनों पुरी सावधानी और पुरी सतरकता के साल लड़े जाने चाहिए पुरी मजबूती के साल लड़े जाने चाहिए हम उसी सतरकता और सावधानी का परिचे देते वे एक एक वोट डॉक्तर महेश सर्मा जी को दिलवा करके असी उत्तर प्रदेश के अंदर असी मनकों की जो माला मोदी जी के गले में पढ़नी है उसमें से गौतम बुधनगर जन्पत की जो माला होगी सर्वाधिक वोटों की होनी चाहिए क्योंकी देश के अंदर सबसे ज़यादा निवेस भी और सबसे अधिक आर्थिक प्रगती के साथ साथ सब कुछ आपको मिला है मेट्रो आपको मिल गई dedicated freight corridor के दोनो eastern and western dedicated freight corridor का junction भी आपको मिल गिया airport भी आपको मिल गिया film city भी आपको मिल गई medical device पार्क भी मिल गिया और सबसे ज़्यादा निवेश के साथ साथ सबसे ज़्यादा परकैप्ता income वाला जनपद भी कौतम बुधनगर जनपद बन गया है तो इन सभी उपनपदियों के लिए केवल आप से यही एपक्सा रखेंगे कि अगर हम लोगों ने आने का विसाप को तोड़ा है तो आपको चुना बूध पर जाने के विसाप से भी अपने को अलग करना पड़ेगा कि हम जाएंगे ज़रूद गर्मी होगी, सर्पी होगी, परसाथ होगी, कुछ भी होगा हम पोलिंग बूध पर जाएंगे और प्रतेग जनता जनारदन से ही फिल करनी है